गुड मॉर्निंग क्लास थर्ड हम पढ़ रहे हैं हिंदी ग्रामर और Hindi Vyakran में आज हम अपना लेसन नंबर ट्वेल्व शुरू करेंगे। लेसन का नाम है अविकारी शब्द। ये क्या होते हैं देखिए, पढ़ते हैं। जिन शब्दों के रूप सदा एक से बने रहते हैं, अर्थात जिनमें लिंग, वचन और कारक के कारण कोई विकार विकार मतलब परिवर्तन या चेंज उन्हें नहीं आता, उन्हें अविकारी। विकार का मतलब होता है परिवर्तन मतलब कोई बदलाव, चेंज। ठीक है, जो शब्द जो कभी चेंज नहीं होते हैं, किसके कारण? लिंग के कारण, वचन के कारण या फिर कारक के कारण, उन्हें हम अविकारी शब्द कहते हैं। कौन से होते हैं? जैसे कल, आज, यहाँ तथा। जैसे कुछ एग्जाम्पल है, जैसे वह आज यहाँ आएगा। अगर आप इस शब्द में क्या किसी का लिंग या फिर क्या चेंज कर दें, वचन चेंज कर दें। जैसे मैंने कहा वे आज यहाँ आएंगे, ठीक है, तो ये शब्द भी चेंज हो गया वे, और ये भी चेंज हो गया आएंगे, क्योंकि एक से ज़्यादा हो गए तो हम कैसे बोलेंगे वे आज यहाँ आएंगे। लेकिन जो आज शब्द है उस पर कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, वो तब भी वैसे ही रहेगा और तब भी। अब मैंने कहा कि वह आज यहाँ आएगी, अब भी आज शब्द जो है वैसे ही रहा। तो ये जो शब्द हैं इनका अगर सेंटेंस में कोई लिंग या वचन चेंज होता है तो ये शब्द चेंज नहीं होते हैं। तो ये शब्द कौन से होते हैं? अविकारी शब्द। ठीक है, देखिए इसकी डेफिनेशन है, जिन शब्दों में लिंग, वचन, कारक, काल आदि के कारण कोई विकार परिवर्तन नहीं होता उन्हें अव्यय शब्द भी बोलते हैं। अविकारी मतलब अविकारी शब्द का नाम अव्यय भी है। इसके चार भेद होते हैं, क्रिया विशेषण, संबंध बोधक, समुच्चय बोधक और विस्मयादि बोधक। इनके नाम आपको लर्न होने चाहिए। क्रिया विशेषण नाम से पता चलता है, क्रिया विशेषण यानी कि जो क्रिया की विशेषता बताते हैं। क्रिया मतलब जो एक्शन वर्ड होते हैं, जैसे हम लोग कल जाएंगे, इसमें क्रिया क्या है? जाएंगे। उसकी विशेषता मतलब उसको और किसने डिस्क्राइब किया? कल, उस बारे में बता रहा है ना, कल जाएंगे। तो जो कल शब्द है वो क्या है? क्रिया विशेषण। बालिका मंद मंद मुस्कुरा रही है, मुस्कुरा रही है क्रिया, उसके बारे में क्या बताया जा रहा है? मंद मंद। कैसे मुस्कुरा रही है? मंद मंद। तो ये क्या है? क्रिया विशेषण। अब क्रिया विशेषण के भी कुछ भेद होते हैं, रीतिवाचक, स्थानवाचक, कालवाचक और परिमाणवाचक। सबकी डेफिनेशंस दी हुई हैं। देखिए रीतिवाचक क्या होते हैं? क्रिया के होने की रीति या विधि, मतलब तरीका बताते हैं कि कोई जो काम है वो कैसे हो रहा है। जैसे घड़ी धीरे धीरे चलती है, कैसे चलती है? धीरे धीरे। चूहा तेज दौड़ता है, कैसे दौड़ रहा है? तेज। ठीक है, तो काम करने का तरीका जो बताते हैं रीतिवाचक। स्थानवाचक नाम से ही पता चल रहा है, स्थान मतलब प्लेस के बारे में बता रहे हैं कि यहाँ हम कुशल पूर्वक हैं, कहाँ? यहाँ। धर्म की सर्वत्र विजय होती है, कहाँ पर? सर्वत्र मतलब हर जगह। ठीक है, कालवाचक मतलब जो टाइम बताते हैं, किसी की कोई भी क्रिया जो है, मतलब कोई काम किस टाइम पर हो रहा है या होगा। जैसे माधव परसों आएगा, तो ये टाइम बता रहे हैं कि वो परसों को आएगा, तो ये कौन से होते हैं? कालवाचक। परिमाणवाचक ये जैसे किसी चीज़ की वो क्या बताएंगे? परिमाण मतलब मात्रा, क्वांटिटी, कि कम खाओ, कम, थोड़ा, खूब, ज़्यादा, अधिक, तो ये शब्द कैसे होते हैं? परिमाणवाचक।
उसके बाद अविकारी शब्द का दूसरा आपका भेद था संबंध बोधक, जिसे इंग्लिश में प्रेपोजिशन, यानी कि जो संज्ञा सरनाम के साथ आकर उनका संबंध वाक्य के दूसरे पद से, जैसे मैं घर से दूर निकल गया था, ये एक तरह से डायरेक्शंस भी बताते हैं, पोजीशन बताने वाले शब्द होते हैं, ठीक है। थर्ड है आपका समुच्चय बोधक, कंजक्शन बोलते हैं इंग्लिश में। ये दो शब्दों को, वाक्यों को या वाक्यांशों को, वाक्य के अंशों को आपस में जोड़ते हैं। जैसे राम और कृष्ण, इसमें राम और कृष्ण, इन दोनों शब्दों को कौन जोड़ रहा है? और, ठीक है। तो और, की, यदि, जिससे हम दो वाक्य, वाक्यांश या को जोड़ते हैं वो समुच्चय बोधक होते हैं। इनकी सबकी डेफिनेशन आप पढ़ेंगे और ये एग्जाम्पल पढ़ेंगे, और जो भी पिंक कलर में वर्ड है वो उनके एग्जाम्पल्स होते हैं, ठीक है। वो शब्द इन्हें अच्छे से पढ़ेंगे। विस्मयादि बोधक, जैसे वह आपने तो कमाल ही कर दिया, अरे आप आ गए। विस्मयादि मतलब एकदम से आप कोई अपने आप को एक्सप्रेशन के लिए जो शब्द यूज़ करते हैं, ठीक है, अचानक से जो आपके मुंह से निकलते हैं वो विस्मयादि बोधक। जैसे उसमें आप विस्मय मतलब कोई भी सरप्राइज आपको हुआ है ना, वो प्रकट करने के लिए, हर्ष मतलब कोई खुशी, दुख, घृणा प्रकट करने के लिए, जो आपके अंदर के मन के भाव हैं उनको प्रकट करने के लिए जो आप शब्द यूज़ करते हैं वो विस्मयादि बोधक होते हैं, ठीक है। तो ये सब पढ़ेंगे इनके डेफिनेशन, और जो भी इसकी ये है एक्सरसाइज, ये बुक में और ये कॉपी में करनी है, ये वाली भी बुक में, ठीक है बच्चों। Good bye.